उत्तप्रदेश की योगी सरकार 2025 में होने वाले महाकुम्ब के लिए यात्रियों की सुगबता के साथ सुरक्षा का खयाल भी रख रही है जिसमें पहली बार अंडर वाटर ड्रोन और सोनार का इस्तमाल किया जाएगा प्रमुक सचीव परेटान मुकेश मिश्राम जी हमारे साथ मौजूद है महाकुम्ब को लेकर सर आप लोगों की तैयारियां क्या है और इसको किस तरीके सिद्धेव और भववे बनाएंगे इस बार महाकुम्ब दोहजार पच्चीज जो मकर संकरान्ती से प्रारम हो करके महाशिवरात्री तक चलेगा इसमें पूरे विश्व से करोड़ों लोग लगवख 40 करोड़ लोगों के आने की संभावना है और इसको द्रश्टिगत रखते हुए पूरे शहर में इंफ्राइस्ट्र काम हो रहे हैं जो पुराने मत मंदीर है या जो पुरानी धरमशाला है है रहने के स्थल है उन सबको भी बेतर करके एक तरीके से उनका सुदरणी करन हो रहा है उनका अपग्रेडिशन हो रहा है वहां पर एक नया experience अच्छे तरीके से जो हमारे परेटक हैं या श्रद्धालू है उनको हो सके उसके लिए भी कई सारे नए intervention टेकनलोजी को ध्यान में रखते हुए किये जा रहे हैं और डिजिटल कुम्ब का एक concept लेकर करके हम चल रहे हैं कि प्रस्तुतियां दी जाएगी साथ ही साथ वहां पर पूरे उत्तर प्रदेश और देश के अनिस्तलों का भोजन कुजिन उसको ये भी लोगों को स्वाद लेने का मौका मिलेगा और कई सारे कारिकरम जो हमारे सांस्कृतिक कलाकार हैं धरोहर के रूप में वहां पर प्रस् सम्मिलित करने जा रहे हैं फिर टेंट सिटी जो फाई स्टार इस तरकी टेंट सिटी हम लोग लगाएंगे और उसकी बुकिंग का काम अभी से प्रारम हो चुका है यूपी टूरिजम डेवलोपेंट कार्पोरेशन इस काम में लगा हुआ है उनने अपनी वेब साइट है और उसमें भी एक तो ध्यान ही रखा गया है कि ग्रीन कुम्ब को भी कंसेप्ट में ध्यान में रखती हुए चले तो किसी तरीके का पॉलिथीन इस्तेमाल ना हो किसी तरीके के और अन्या ऐसे रहसाइनिक पदार्थों का उप्योग न करें जो किसन किसी तरीके से जाते हैं वहां से उनको विंद्वासनी मंदिर बहुत बढ़िया कोरिडोर बना हुआ है मिरजापूर वहां जाना है वारणसी जाना है अयुद्या जाना है तो जो वारणसी अयुद्ध्या और प्रयाग राज ।ीनों को हमने जो है इस प्रिचूल ट्राइंगल का नाम द उबनाया है और वो हेलिकॉपटर सर्विस से वो पूरा गोड चुका ब इस जो किसी को भी अगर कहीं से भी आना मान्मट व spielen से आना है तो सीदह हाथ से अर सकता है वार 만들어 si सब कुछ जो है अलग अलग भी भाग मिलकर कि सभी भागों का एक समन्मित प्रयास यह है कि यह एक अच्छा सफलतम कुम हमारे लिए साबीत हो सर प्रभुश्री राम का मंदिर बनने के बाद मुझे लगता है धारिवक डेस्टिनेशन बन गया है आयोध्या सर छे महीने में 11 करोड से जादा देशी विदेशी लोगों का पहुचना सभी को पता है अब इनको रुकने के लिए सर ये भी था कि अब आयोध्या में जो है व पहुच रहे आ रहे हैं इंटनेशनलल एइर पोर्ट वहां पर बन चुका है सड के चोड़ी हो रही है पणचकोशी चैवदा को सी परीक्रमा मारगों को सूववस्तित किया जा रहा है चाला किया जा रहा है और साथ 114 से अधिक हमारे यहां पर होटल गेस्ट लोग रजिस्टर्ट करा चुके हैं तो यह जो परेटन इकाईया हैं परेटन से जुड़ी हुई इकाईया हैं इसमें बहुत सारे इम्यूजमेंट पार्क, गेस्ट हाउस, फाइस्टार होटेल, फोर स्टार, थ्री स्टार होटेल और कई और अन्य सुविधाय वहां पे तीर सुविधा, सात्विक भोजन, वहां पे पार्किंग सुविधा, वहां पे स्वास्तलाप की सुविधा, सोविनियर शॉप्स भी होगी, क्राफ्ट विलेज भी होगा वहां पर, कल्चिरल एक्टिविटीस का भी वह एक हब होगा, तो यह भी हम लोग क्रियेट कर रहे हैं औ और इसी को ध्यान में रखते हुए हमने गोरकपूर में इस्टेट का इंस्टिटूट आफ होटल मेनेजमेंट भी इस्थापित हो रहा है, उसका कंस्ट्रक्शन का काम भी चल रहा है, क्योंकि जब होटल बनेंगे तो उसमें मैन पावर की जुरत पड़ेगी, एक होटल मे काईया हैं, ये भी बहुत तेजी से विक्सित हो रही है, इस्थापित हो रही है और फिर आगे बविश्य में ये सब को ख्याल रखे हैं, आने वाले समय में दिपावली आ रही है और आप लोगों की एक बड़ी भूमिका रहती है, तो इस बार का दिपोट्सों कितना खास करेंगे, राम की पेड़ी पे पूरी इसकी तैयारियां प्रारम हो चुकी है, और बैठके भी हो चुकी है, उसका डिजाइन भी हम लोगों ने सब फाइनल कर दिया है, पच्छिस लाख से अधिक दीपक इस वर्ष प्रजुलित करने का है, हमारे दिये पारम परिक दिये हो में लगेंगे, जो बहुत मेहनत करते हैं और कुल मिला करके समझ लिजे कि ये समभनवित प्रयास रहता है सभी का मिल करके, कि दिपोट्सव को यादगार पर एक ऐसी इसमरती बनाएं, जो लोगों ने जिन्हों ने वहां अपनी उपस्तिते दर्च कराई है, वो जीवन प जी भी की जाती है, वहां पर और शोभाय यात्रा निकाली जाती है, सभी चोराओं को सजाया जाता है, तो एक तरीके से आयुद्ध्या का दिपोट्सव जो भगवान शिराम चंडर जी, सीता जी और लचमन जी के आगमन का एक बहुत ही बड़ा स्वागत परों के रूप म को हम जला कर अपना ही रिकार्ड तोडएंगे, लखनव से वीडियो जनरली सनोच के साथ संदीप खेर भरस मचार।